कोश्चन है यदि अंडरूर 3 is equal to 1.732 हो तो 1 upon अंडरूर 3 की value ग्याद कीजिए तो 1 upon अंडरूर 3 की value ग्याद करनी है तो हम उपर अंडरूर 3 से multiply कर देंगे और नीचे भी हम अंडरूर 3 से multiply कर देंगे तो उपर हमारा बचेगा अंडरूर 3 और नीचे बचेगा हमारा अंडरूर 3 की अंडरूर 3 से multiply करेंगे तो क्या आ जाएगा 3 तो ये हो जाएगा हमारा अंडरूर 3 की value हमें कितनी दी है 1.732 upon 3 तो वैसे ही हम इसको solve करते हैं पॉइंट हटा के हमने 1000 बढ़ा लिया और 1732 upon 3 cross 1000 तो 1732 को हम 3 से divide करेंगे तीन पंजे पंदरा दो बचा तीन सत्ते 21 दो बचा पर दो उतारा तीन सत्ते 21 एक बचा तो हमारा finally आगया 577 1732 को जब हमने 3 से divide करा तो आया हमारा 577 upon 1000 ये नीचे चला आ रहा है तो अब हम 0 अटाएंगे 123 और यहां लगा देंगे point तो 1 upon अंडरूर 3 हमारा क्या आगया 0.577 यानि कि option C is right question है यदि अंडरूर 2 is equal to 1.414 हो तो 1 upon अंडरूर 2 क्या होगा तो दिया है हमें 1 upon अंडरूर 2 की value हमें पूछी है तो हम क्या करेंगे अंडरूर 2 से उपर multiply करेंगे अंडरूर 2 से नीचे multiply करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा उपर अंडरू 2 और नीचे क्या हो जाएगा 2 अंडरू 2 क्या हो जाएगा 2 ठीके तो अंडरू 2 की value हमें कितनी दी है 1.414 upon 2 अब हम क्या करेंगे point हटाके नीचे 30 बढ़ाले हम तो ये हो जाएगा 1414 upon 2 cross 1000 अब हम क्या करें कि 1.414 को हम 2 से divide करें 2 सत्य 14 तो 1 उतारा 0 लाएंगे फिर 4 उतारेंगे तो 2 सत्य 14 तो कुछ नहीं बचा है यहापे तो ये बचा हमारा अब हमने 1.414 को 2 से divide करा तो ये आया हमारा 707 upon 1000 ऐसे ही ठीक है तो अब हम क्या करेंगे 1,2,3 तीन 0 है तो तीन के पहले दिशंबलब लगा देंगे यानि कि option हमारा B is right option तीन 9,5,5,4,5,5,6,5,5,5,5,1,5,6,6,5,5,6,6,5,5,5,6,6,6,5,6,6,6,6,6,6,7,6,7,6,7,6,7,7,7,7,7,7,7, बचा है तो ये दे स्व्पाष़श्ड़च है अभाएंगे